नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में young ones of animals से रिलेटेड एक Practice Set लिया है। इस Practice Set में 54 क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को जरूर बताना कि आप लोगों ने 54 में से कितना स्कोर किया है। और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और आप लोग यूट्यूब चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल ज्वाइन करते ही आपको सभी वीडियोज़ का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा और उसका पासवर्ड आपको चैनल के कम्युनिटी सेक्शन में या फिर चैनल के मेंबरशिप सेक्शन में आपको मिल जाएगा। तो आप सभी के जो है यूट्यूब के होम पेज पे आपको जो है मेंबरशिप्स का ऑप्शन खुल जाएगा, तो उसमें आपको पासवर्ड मिल जाएगा या चैनल के कम्युनिटी आप चेक कर सकते हैं, उसमें भी आपको पासवर्ड मिल जाएगा। और आप लोगों ने 54 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, question number 1, what is the young lion called. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो लाइन के बेबी को क्या बोलते हैं, मतलब कि शेर के बच्चे को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये होता है कब। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ से आपको ज़रूर एक से दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। इस टॉपिक से रिलेटेड मैं एक ही वीडियो में आपको फिनिश कर दूंगा। काफ़ी स्टूडेंट्स का जो है वीडियोस में कमेंट आता था कि आप सर ये टॉपिक कवर करवा दीजिए, तो काफ़ी दिन से ये होल्ड पे टॉपिक है, मतलब इसका सब कुछ रेडी था लेकिन मुझे रिकॉर्ड करने के लिए टाइम नहीं मिल पा रहा था। तो फाइनली आज जो है ये टॉपिक पूरा फिनिश कर दूंगा इस वीडियो में। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ से आपको ज़रूर एक से दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो इस वीडियो को आप लोग बिना स्किप के पूरा देखें और आप लोग लाइव चैट में आंसर देते रहिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2 जो है, the baby of a cow is called. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि काऊ के बेबी को क्या बोलते हैं। तो गाय के बच्चे को जो बोलते हैं ये बोलते हैं काफ। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो जिसको आप लोग गांव की भाषा में बोलते हैं बछड़ा, तो जिसको बछड़ा बोलते हैं, तो आप लोग ये अगर गांव से रिलेट आप लोग करते हैं तो आप लोग जानते होंगे बछड़ा बोलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है question number 3, the young one of dog is blank. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो डॉग के बच्चे को मतलब डॉग के बेबी को क्या बोलते हैं, तो आप सभी को पता होगा पप्पी बोलते हैं। तो यहाँ पे पप्पी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगर ऑप्शन में आपको जो है पप भी मिल जाता है तो ये भी इसका सही होगा। पप या फिर पप्पी, आपको दोनों में से किसी एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। तो मैंने आपको बताने के लिए यहाँ पे पप लिखा है, तो आप दोनों में से किसी एक को सही कर सकते हैं। कभी भी आपको दोनों साथ साथ नहीं मिलेंगे, ये चीज़ आप याद रखना। तो डॉग के बेबी को बोलते हैं पपी और पप।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर जो है, इसमें दिया है what is the young of horse called. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि जो हॉर्स होता है उसकी मतलब बेबी को क्या बोलते हैं, मतलब घोड़े के बच्चे को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे जो है ए करेक्ट हो जाएगा, फोल, उसको बोलते हैं फोल। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव जो है the young one of bear is blank. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि बियर के मतलब कि बेबी को क्या बोलते हैं, मतलब कि भालू के बच्चे को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा कब। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने दस फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है what is a young cat called. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि कैट के बेबी को क्या बोलते हैं, मतलब बिल्ली के बच्चे को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा किटिन। ऑप्शन यहाँ पे जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number seven, the baby of a goose is called. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि गूज के बेबी को क्या बोलते हैं, मतलब कि बतख के बेबी को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा गूसलिंग। ऑप्शन यहाँ पे जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। आप लोग लाइव चैट में आंसर देते रहिएगा, मैं सभी के कमेंट्स जो है रीड कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर एट जो है the young one of fish is blank. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि जो फिश होती है उसके बेबी को क्या बोलते हैं, या फिर फिश के बच्चे को क्या बोलते हैं, मछली के बच्चे को। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा फ्राई। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन जो है what is the young of kangaroo called. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि कंगारू के मतलब कि बेबी को क्या बोलते हैं, कंगारू के बच्चे को। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा, उसको बोलते हैं जॉई। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन जो है इसमें दिया है the young one of sheep is blank. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि शीप के बेबी को क्या बोलते हैं या फिर भेड़ के बच्चे को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा लेम। ऑप्शन यहाँ पे जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eleven, what is the young deer called. तो मतलब कि जो हिरण के बच्चे को क्या बोलते हैं, मतलब डियर के बेबी को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये यहाँ पे जो है इसके दो ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे एक तो हो जाएगा फ़ोन और दूसरा हो जाएगा यर्लिंग। तो यहाँ पे दोनों करेक्ट हो जाएंगे। आपको एग्जाम में कोई एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। मैंने आपको जो है बताने के लिए, आपको सिखाने के लिए दोनों ऑप्शन लिखे हैं। अगर आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन बनता है तो आपको जो है दोनों में से किसी एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। ये चीज़ आप नोटिस रखिए। मैंने आपको जो है सिखाने के लिए दोनों लिखे हैं, फ़ोन और ईयरलिंग दोनों करेक्ट हो जाएंगे।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है, the baby of a duck is called. तो मतलब कि जो डक होती है तो डक के बेबी को क्या बोलते हैं, मतलब कि डक मीन्स बतख, तो बतख के बेबी को क्या बोलते हैं, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा डकलिंग। तो यहाँ पे जो है डकलिंग इसके बेबी को बोलते हैं। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है मतलब कि बतख का बच्चा, ऑप्शन यहाँ पे जो है बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number thirteen, the young one of eagle is blank. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए जो ईगल होती है मतलब जो ईगल के बेबी को क्या बोलते हैं, मतलब कि गिद्ध के बच्चे को क्या बोलते हैं, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ईगलेट, ये हो जाएगा ईगलेट मतलब कि गिद्ध का बच्चा। ऑप्शन यहाँ पे जो है बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है, what is the young, what is the young, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, आप इसको हटा दीजिए। What is the young of elephant called, मतलब कि जो हाथी होता है मतलब कि एलिफेंट के बेबी को क्या बोलते हैं, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा काफ। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, एलिफेंट के बेबी को बोलते हैं काफ। अगला जो क्वेश्चन है question number fifteen, the young one of fowl is blank. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि फाउल के मतलब कि बेबी को क्या बोलते हैं, तो पक्षी के बच्ची को इसमें मुर्गी भी बोल सकते हैं। फाउल मतलब होता है पक्षी या फिर मुर्गी भी इसको आप बोल सकते हैं। तो यहाँ पे मुर्गी के बच्चे को क्या बोलते हैं, तो यहाँ पे इसका जो है चिक और चिकन दोनों यहाँ पे हमारे करेक्ट हो जाएंगे। अगर आपकी एग्जाम में ये क्वेश्चन बनेगा तो आपको दोनों में से किसी एक ऑप्शन को आपको देखने को मिलेगा। तो मैंने आपको सिखाने के लिए दोनों ऑप्शन यहाँ पे लिखे हैं कि आपको ये पता होना चाहिए कि फाउल के बेबी को क्या यूज़ करते हैं, चिकन और चिक दोनों यूज़ करते हैं। आपको एग्जाम में कोई एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा तो आप उसको सही कर सकते हैं ईजिली। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने दस फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। What is a young fox called, मतलब कि जो लोमड़ी होती है, जो फॉक्स होती है उसके बेबी को क्या बोलते हैं, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये यहाँ पे जो है ये हो जाएगा कब। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा और इसको पप भी बोल सकते हैं। मतलब जो फॉक्स होती है फॉक्स के बेबी को हम जो है कब और यहाँ पे पप दोनों बोल सकते हैं। तो यहाँ पे जो है इसका दोनों ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो सेवनटीन है, the baby of a frog is called, मतलब जो फ्रॉग होती है, फ्रॉग मतलब मेढक, तो मेढक के बच्चे को क्या बोलते हैं, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा टेडपोल। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eighteen, the young one of goat is, मतलब कि जो गोट के बेबी को क्या बोलते हैं, मतलब कि बकरी के बच्चे को बोलते हैं क्या, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा किड। ऑप्शन यहाँ पे जो है ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है question number 19, what is the young of hen called. इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो हेन, हेन के बेबी को क्या बोलते हैं, मतलब मुर्गी के बच्चे को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा पुलेट। ऑप्शन यहाँ पे जो है बी करेक्ट हो जाएगा। आपको मैंने अभी पीछे क्या बताया था कि यहाँ पे जो है चिक और चिकन भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ऑप्शन में यहाँ पे नहीं दिया था, इसलिए मैंने पुलेट को चूज़ किया है। अगर यहाँ पे चिक और चिकन दिया होता तो मैं उसको भी सही कर सकता था, लेकिन यहाँ पे नहीं दिया है तो आप जो है इसको पुलेट को यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20 जो है, the young one of hippo is blank. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि हिपो के मतलब कि बेबी को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा काफ। अगला जो क्वेश्चन है question number 21, what is the young owl called. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा, मतलब कि जो आउल के बेबी को क्या बोलते हैं, मतलब कि उल्लू के बच्चे को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये होता है ओलेट, ये होता है ओलेट। तो यहाँ पे इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ओलेट बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका जो है उल्लू के बच्चे को बोलते हैं ओलेट। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22 जो है, इसमें दिया है the baby of a partridge is called. मतलब जो पेटीज होती है तो पेटीज के बेबी को क्या बोलते हैं, मतलब जिसको हिंदी में तीतर बोलते हैं, गांव की भाषा में तीतुरा बोलते हैं। तो यहाँ पे तीतर के बेबी को क्या बोलते हैं, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसको बोलते हैं चीपर। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23 जो है, the young one of pig is. तो यहाँ पे जो पिग होती है, पिग का जो बेबी होता है मतलब शुअर के बच्चे को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा पिगलेट। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 24, what is the young of pigeon called. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। जो पिजन के बेबी को क्या बोलते हैं, मतलब कि कबूतर के बच्चे को बोलते हैं क्या। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा स्क्वाब, ये होता है स्क्वाब। ऑप्शन यहाँ पे जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा, कबूतर के बच्चे को बोलते हैं स्क्वाब। ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25 जो है, the young one of rat is. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि रेट के बेबी को क्या बोलते हैं, मतलब चूहे को बेबी को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा पप। तो इसको बोलते हैं पप। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26 जो है, what is a young rhino called. मतलब कि जो गेंडा होता है, जो राइनो के बेबी को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा काफ। ऑप्शन यहाँ पे जो है बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27 जो है, इसमें दिया the baby of a shark is called. मतलब जो शार्क होती है तो शार्क के बेबी को क्या बोलते हैं, तो शार्क के बेबी को बोलते हैं क्या। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा कब।
शार्क के बेबी को बोलते हैं कब। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 28 है, इसमें दिया है the young one of swan is. तो यहाँ पे आप लोग सोच लीजिए कि स्वैन के बेबी को क्या बोलते हैं, मतलब कि हंस के बच्चे को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा सिग्नेट, ये हो जाएगा सिग्नेट। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29 जो है, what is the young of tiger called, मतलब कि जो बाघ होता है, जो टाइगर के बेबी को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा कब। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number thirty, the young one of whale is blank. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो वेल को बेबी को क्या बोलते हैं, तो वेल के बेबी को बोलते हैं काफ। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आप लोग ये चीज़ याद रखिए, वेल के बेबी को बोलते हैं काफ और शार्क के बेबी को बोलते हैं कब। तो यहाँ पे दोनों चीज़ आप लोग याद रखिएगा। तो यहाँ पे जो है दोनों आप लोग क्वेश्चन अलग अलग हैं। तो यहाँ पे वेल है और यहाँ पे शार्क है, तो शार्क के बेबी को बोलते हैं कब, और अगर बात की जाए वेल के बेबी को बोलते हैं काफ। तो ये दोनों क्वेश्चन आप लोग याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31 जो है, what is a young gorilla called, मतलब गोरिल्ला के बेबी को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा इन्फेंट। तो गोरिल्ला के बेबी को बोलते हैं इन्फेंट, तो गोरिल्ला के बच्चे को बोलते हैं इन्फेंट। तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 32, the baby of a zebra is called, मतलब जेब्रा के बेबी को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, आप लोग लाइव चैट में आंसर देते रहिएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा फोल। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 33, the young one of rabbit is blank. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि रैबिट के बेबी को क्या बोलते हैं, मतलब कि खरगोश के बेबी को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा कि रैबिट के बेबी को बोलते हैं क्या, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा बन्नी। तो यहाँ पे बन्नी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगर ऑप्शन में आपको किट मिल जाता तो ये भी यहाँ पे सही रहता, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में दिया नहीं है, तो आप ये चीज़ याद रखिए। अगर किट ऑप्शन में आपको मिल जाता तो आप इसको भी सही कर सकते हैं, और बनी यहाँ पे दिया है तो ये तो हमारा करेक्ट आंसर है ही। तो यहाँ पे जो है इसका रैबिट के बेबी को बोलते हैं बनी और किट, दोनों आप लोग याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34 जो है, इसमें दिया है what is the young of dolphin called, मतलब कि डॉल्फिन के बेबी को क्या बोलते हैं। तो डॉल्फिन के बेबी को बोलते हैं क्या, तो ये बोलते हैं पप। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 35 जो है, the young one of donkey is, तो यहाँ पे डोंकी के बेबी को क्या बोलते हैं, तो डोंकी के बेबी को बोलते हैं क्या, तो ये बोलते हैं फोल। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36 जो है, what is a young ostrich called, मतलब कि जो ऑस्ट्रिच होता है, मतलब जो शुतुरमुर्ग होता है, उसके बेबी को क्या बोलते हैं? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा चिक। तो यहाँ पे जो ऑस्ट्रिच के बेबी को बोलते हैं चिक। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 37, the baby of a rhinoceros is called, मतलब जो राइनोसरस होता है, मतलब जो गेंडा होता है, उसके बेबी को क्या बोलते हैं? तो राइनोसरस के जो बेबी को बोलते हैं क्या? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा काफ। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38 जो है, the young one of snake is, तो यहाँ पे जो सांप के बच्चे को क्या बोलते हैं, जो स्नेक होता है उसके बेबी को क्या बोलते हैं? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा स्नेकलेट। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39 जो है, क्वेश्चन नंबर 39 जो है, what is the young of hawk called, मतलब कि जो हॉक होता है, हॉक के बेबी को क्या बोलते हैं, मतलब कि बाज के बच्चे को क्या बोलते हैं? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इयाज, ये हो जाएगा इयाज। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 40, the young one of peacock is blank, तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि मोर के बच्चे को क्या बोलते हैं, मतलब पीकॉक के बेबी को क्या बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं पीचिक। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 41, what is a young ant called, तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि एंट के बेबी को क्या बोलते हैं, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये एंटलिंग यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एंट के बेबी को बोलते हैं एंटलिंग, और यहाँ पे लार्वा भी करेक्ट हो जाएगा। लार्वा और एंटलिंग दोनों ऑप्शन हमारे करेक्ट हो जाएंगे। आपको मैंने सिखाने के लिए दोनों ऑप्शन लिखे हैं। आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन अगर बनेगा तो आपको ऑप्शन दोनों में से कोई एक देखने को मिलेगा, तो आप उसको ईजिली सही कर सकते हैं। तो ये लो आप लोग याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 42, the baby of a bee is called, मतलब जो मधुमक्खी होती है, जो बी होती है, उसके बेबी को क्या बोलते हैं? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा लार्वा। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43 जो है, the young one of cockroach is, तो यहाँ पे आप लोग सोच लीजिए कॉकरोच जो होता है, जो तिल चट्टा होता है, उसके बेबी को क्या बोलते हैं? तो कॉकरोच के बेबी को बोलते हैं क्या? तो ये बोलते हैं निम्फ। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, निम्फ बोलते हैं उसको। तो कॉकरोच के बेबी को बोलते हैं निम्फ। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 44, what is the young of dove called, मतलब कि जो डब के बेबी को क्या बोलते हैं? तो अभी मैंने आपको पीछे क्या बताया था कि पिजन, तो पिजन के बेबी को क्या बोलते हैं? तो वही बोलते हैं इसको डब को स्क्वाब। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, डब के बेबी को बोलते हैं स्क्वाब। ऑप्शन यहाँ पे जो है बी करेक्ट हो जाएगा, मतलब कि कबूतर के बच्चे को बोलते हैं स्क्वाब। ऑप्शन यहाँ पे जो है बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number forty five, the young one of eagle is, तो यहाँ पे ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है तो इसको बोलते हैं ईगलेट। तो यहाँ पे जो है ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा, मतलब कि गिद्ध के बच्चे को बोलते हैं ईगलेट। अगला जो क्वेश्चन है question number forty six, what is a young monkey called, तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि मंकी के बेबी को क्या बोलते हैं, तो बंदर के बच्चे को बोलते हैं क्या, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा इन्फेंट। ऑप्शन यहाँ पे जो है डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number forty seven, the baby of a spider is called, मतलब स्पाइडर के बेबी को क्या बोलते हैं, मतलब जो मकड़ी होती है तो मकड़ी के बच्चे को क्या बोलते हैं, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा स्पाइडरलिंग। ऑप्शन यहाँ पे जो है सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number forty eight, the young one of mouse is blank, तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि माउस के बेबी को क्या बोलते हैं, मतलब कि चूहे के बेबी को क्या बोलते हैं, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे जो है ए करेक्ट हो जाएगा, पप, उसको बोलते हैं पप। और यहाँ पे जो है पिंकी भी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, पप पिंकी दोनों यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। आप लोग दोनों को याद रखिए, आपके एग्जाम में कोई एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा तो आप उसको ईजिली सही कर सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है question number forty nine, what is the young of squirrel called, मतलब कि जो गिलहरी होती है, जो स्क्वायरल होती है उसके बेबी को क्या बोलते हैं, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा पप और किट, दोनों ऑप्शन आप लोग याद रखिएगा। स्क्वायरल जो होती है उसके बेबी को बोलते हैं किट और पप, दोनों आप लोग याद रखिएगा, आपको एग्जाम में कोई एक देखने को मिलेगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी जो है the young one of parrot is, तो यहाँ पे जो पैरेट होता है तो पैरेट के बेबी को क्या बोलते हैं, तो पैरेट मतलब कि तोते के मतलब कि बेबी को बोलते हैं क्या, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ये हो जाएगा चिक, तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने दस फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर क्या करें, क्योंकि आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर करते हैं तभी मुझे एक न्यू वीडियो क्रिएट करने के लिए जो है मोटिवेशन मिलता है। तो आप लोग वीडियो को लाइक और अपने दस फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगर जो क्वेश्चन है question number fifty one, what is a young koala called, तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि कोआला जो होता है तो कोआला के बेबी को क्या बोलते हैं, तो कोआला के बेबी को बोलते हैं जोई। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू जो है the baby of mosquito is called, तो यहाँ पे मॉस्किटो के बेबी को क्या बोलते हैं, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा रिगलर। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, मच्छर के बच्चे को बोलते हैं रिगलर। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53, the young one of fly is. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि मक्खी के बच्चे को क्या बोलते हैं, तो फ्लाई के बेबी को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा मैगेट। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, मैगेट यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन डी। तो यहाँ पे मक्खी के बच्चे को बोलते हैं मैगेट। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 54, what is the young of butterfly called. मतलब कि तितली जो होती है, जो बटरफ्लाई होती है, उसके बेबी को क्या बोलते हैं। तो बटरफ्लाई के बेबी को बोलते हैं क्या, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा कैटरपिलर। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों ने 54 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। और आप लोग यूट्यूब चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि आपको सभी वीडियोज़ का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाए। और इसका पासवर्ड आपको चैनल के कम्युनिटी सेक्शन में या फिर चैनल के मेंबरशिप सेक्शन में आपको मिल जाएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। आप लोग अगर वीडियो को लाइक और शेयर करते हैं तभी मुझे एक न्यू वीडियो क्रिएट करने के लिए जो है मोटिवेशन मिलता है। तो आप लोग वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। तो अगर आप चैनल पे पहले विजिट किए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। तो मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।